लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें गलते हैं कर दो कर दो एक टूटे हुए दिल की आवाज मुझे कहिए सुर जिस में है सब गम के वो साज मुझे कहिए मैं कौन हो और क्या हुए किसके लिए जिन्दा हुए मैं अगर भी नहीं संझी वो राज मुझे कहिए वो राज मुझे कहिए वो राज मुझे कहिए किदर से आया विजल्मिया पड़ो से ये आवाज मशूर शायर और तवायफ उम्राओ जान अदा की है सरकार जरा देखिये तो दर्द भरे अलफाज किस खुबसूरती से निभाए इसको आप से बहतर कौन जाने का क्योंकि आप खुद एक शायर और मुकम्मल मुसन्नफ हैं हम बहुत दिलों से उनके बारे में सुनते आये हैं आज मिलना चाहते हैं अब इजाज़त दीजिए बिजल्मिया हो सकता है हम पर भी उनकी जिन्दगी के कुछ गोशे रोशन हो जाएं आमीन आदाब आदाब मुझे मिर्जा हादी रुस्वा कहते हैं मैं उम्रावजान अदा साहबा से मिलना चाहता हूं जी आप इंतजार फर्माइए हम पूछ के आप जी बेहतर नमाजिश बाइसा कोई मिर्जा रुस्वा आप से मिलना चाहते हैं वो मुशूर शायर बुला लोन है जी जी आईये हुजूर नमाजिश आदाब आदाब तश्रीव रखिये रुस्वा साहब शुक्रिया नमाजिश करम मौफ कीजेगा हम आपके आराम बे खलल हर्गिस ने डालते मगर हमें आपकी आवाज में मजबूर कर दिया आपकी जर्रा नमाजी है वरना हम क्या हमारी आवास क्या ऐसा ना फर्माएं गजल तगजल संगीत यह सारी चीज़ें अम्राओ जान अदा के नाम से नहीं से जुड़ी हुए मगर हाँ आज यह क्या हुआ जिन्दगी के साथ में दर्द का यह तार कहां से जुड़ गया आप तो जानते हैं मिर्जार उस्वा साहब तर्द ही तो जम देता है शायरी को संगीत को वाह कुछ हमें भी तो सुनाएं लुट्व है कौन सी कहानी में आप बीती कहें या जग बीती मुहतरमा मैं महसूस करता हूँ कि आप ले जिन्दगी को करीब और बहुत करीब से देखाएं और आप बीती से बेहतर कोई कहानी कोई दूसरी कहानी नहीं हो सकती अब आप से क्या कहें आपने तो हमारा नाम ही चुरा लिया जी चा फर्माया आपने सारे जमाने में बदनाम हम हैं और रुस्वा आप हो गए हाहा बहुत खुब मगर ये बात भी उम्राओ जान अदा ही कह सकती थी छोड़िये कौन उम्राओ किसकी जान कैसी अदा हम तो फैजाबाद की मिट्टी में पले अमीरन थे और आज भी अमीरन है अमीरन? जी हाँ अमीरन चलिए आज उसी मासूं की दास्ता सुनाती हूं आपा क्या ढून रही हो? अमार अंगुटी गुम गया है अम्मा में मार डालेगी आज थे आज़ी यह जो अमीरन ऐख यह जोरी है पुछ नहीं बस ऐसे ही किषकी चोरी है तू? अपने अब्बू की और किसकी तो झीक है पह तेरे अब्बू है कॉन अमार अभू बस आवत है यह का अभू हम है तुम कौन ओ हमार जान का दुस्मन आवर खान तुम आगए तुम तो गवाही देकर हमें साथ साल के लिए भिजवाई दिये थे वो तो हमें तो जल्दी आगए तेको दिलावर हम सच नभी बोलते लेकिन जब हाथ कुरान शरीफ तो हमें सच बोलना ही पड़ा ठीक है तुम अपना इमान पालो हम अपना इमान पाले ने तुम अपना इमान पाले ने तो प्लेटा घर चलाविए तुम तो एसे करे था जैसे हम जेल से नहीं हम आज करे आये रहे है यह चोरी तो मन्य असकी जान कट्वडा लागे है ही इले विटिया तुह अच्छे अपलोला है अपटाशे एप अपनार नाल यह ने बिट अच्छे है आप एप एप अफटाशे आप एपटाश लाते है एम एले देख वड़ा जान का टुकोड़ा पहले तुहार मुमें डाले है फिर खावे है पिर खावे है पिटिया आला तुझ अमेशा हुज रखे है आगए अपलोग अपलोग असलाम अले कुम सलाम बड़ी महरवानी हो गई याद नहीं पांडे जी की बिट्टा की शादी में जाय का है इती तेर से आये है और हालत तो जाओ रुकसत का वक्त हो गया है नजाने कौन जादू गया है इंवा पेड तुम पर कि बस तिंभर उसी के नीचे खेलती रहती है तुमारी लाड़ी तु तो पेड को बुरा मत के अमीरन के अमा तुहार जैसा तो है तो अपने आंचल की चाया से इन सब को दूप से बचा हुआ हाई हाई बड़ी सानी हो गई तुमारी लाडली चली आप त्यार हो जाए इसे ले जाए आप मेरन ऐट यह तो ले जाए चल अमीरन आ बैठ लाहां हथ चलग हाथ हाथ ओस दूनुर्द आ हाथ ना धिश्छा लाग बाल तूसरा हाथ नहां अरे अंगुथी कहाँ है अहां गुल्हं अमिरण? काहां गई तेरी आप अभूछी? आप गोगई आप गोगई?! जानती है 900 किनी महनत कर के अभू झाहिए तुझे तुझे अभू क्यो रहा है we people Miguel. ए हुद नहीं है तो ऑभू तो इसल महनत से आप अभू अभूछी दिल वाइती अल्लाह चल रोमाद आजा आजा बिट्या अबू दूसरी दिल आदेंगे अब रोमाद तो खुशी का मोका होता है ना बिल्कुल बिटा बिल्कुल अबू तो फिर पांडी जी के घर वाले सब रोवे क्यों थे पेठे की विदाय के समय रोना तो आवई है बिटा अबू बताओ हमार बिदाय होगी तो आप लोग भी रोगे अज़कुल बिटा अम्मा तो रो रोके बावरी हो जाएगी मैं तो फिर शादी नहीं करूंगी ना बिट्या शादी तो करेंगा पड़ी हमने कह दिया नहीं करे मीर साब अएगर रहने अच्छा अमीरन की शादी का दिन पक्का करे को रहतनर की लिए कि अमीरन की शुगई का हुम हुम- Learn fato अब खानदी है ऒड्दिय तो कर दें है कि जो करचा प्रु टहीं heart वहां से आवेगा? वो लोग नजाने कहा समझ बेठे हैं? वहार इतना बड़ा गहर देख कोई भी धोखा कहा जावे है? वहार जाने हमका एरासत मेरा रहें? कुछ भी हो, शादी तो करनी है आज तक कौनो बिटिया को घर में बिठाय रखे है? एज अमीर उनको विदा तो करेका पड़ी रहिसा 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 जी वीवीजा देखो चिराग की लुग बुझा चाहती है इसमें और तेल डालो या कुछ भी करो पर इसे मरने लो दो जी पहता है एसी ही मेरी तक तिर का चिराग भी बुझा था जिस दिन मैं एक सख्मी परिंदे को बचाने के लिए उस कमभक्त तिलावर के साथ उसके यहां चले गई थी अगर पे निकको भुआया ना उपल भर में पूख के इसे ठीक कर देगी वहाना कोई बुआ थी ना मौसी अरे निकको भुआ बस खाली कमरा था मेरा मौ बंद करके हाथ पांग बंद के बोरी में बंद करके बैल काडी में डाल दिया अरे जड़ी बस चल्दी अनचान रहोगा अरे जरा देख के चला करो जमादार अब हाथा हो गया होता तो लोग यही कहते लिए ने बद्ला ले लिया अरे नहीं दुष्मनी थोड़ी है वस यह बताषय गिर गए अब हम आमीरन्बटिया से क्या कहें गे आमीरन्बटियाद, अब हम दिखो अर उस दिन अखरी बार अमीं अभू को देखा अ कर दो को तो बहुत भोला है या बड़ा हुसियार है कहें है दुस्मन ही थोड़े है पता चलेगा हरामे को के करें का अराधा है काट कर भैक दूंगा सस्री को अरे नारे ऐसा ना करना मौत के परेवी एक मौत है वो कॉन से अरे लग्राव लगी चला था अरे लग्राव लगी चला था है कोठे पर बेज देए है और चार प्वैसे का फाइदा भी कहो ऐसी कहें अरे तू तो बड़ा होसियार रहे हैं मिठ्ष के अरे लग्राव मिठ्शा ओर फित अरे लिवा अरे वृष्राव मिर्षा और तंने जा और ठखाता है म तुम तुम भी तो सोने काने वाला खिलाती है पेशक खानम सहाब पेशक यह लो जी शुक्रिया अदाव खानम सहाब एक और छोटा सा मुंतजार कर रहा है निवाले के लिए आप कहिए तो हाजर करूँ बुलाव पीरबक्ष आये अदाव आदाव आदाव यहाँ बिटिया यह ब्राव नहीं आव फास पैठेटऊ जाओ आओ बिटिया ज़ोमाद आओ जाओ शाद यह नाम है तुम्हारा? अमेरन वह वह लाशा है तो है? बंगला अई हाई बंगला हुआ हाई गवार इपना भी निजनती है तो तुम तैजाबाद से आई हो जी मैं आई नहीं हूँ यह लोग जबरन ले आई हाई हाई खुदा जाने किसकी लड़की है क्या हाल होगा इसके माबाप का मुए पतानी कहां से उठा लाते हैं खुदा जूट न बुल्वाएं हम तो बेकुसूर हैं यहां न बिक्टी कहीं और बिक्टी खानम साहब यह फिर भी सही रहेगी आपनी सुना नहीं और कोठों पे लॉंडियों की क्या गथ पनती है तौबा तौबा बोलो हुकुम भुदाओधधब प्लूट जिए ऐफ। जुदाओधधधधधभी तौबा भुदाओधधभी हैं यहां यहां बश्चता अश्चता रहां जाएं अश्चता रावटबियों अश्चता ज़ता हैं अश्चता में डिएविए हुषेनी मन्जूर है आरे नहीं मन्जूर तो ले जाओ ले जाओ नहीं मन्जूर है तो जाओ बाहर इंतजार करो पैसे भिज़ाते हैं अरे दफाओ जल्दी कीजिएगा आज से अमीरन हमारी हुई खानम साहब अमीरन को हमें देदे हम इसे पालेंगे बच्ची आपकी खितमत हमारी अच्छी बात है लेकिन हम इसे अमीरन नहीं उम्राव कहके पुकारेंगे वाँ कितना शांदार नाम है आज से तुम्हारा नाम पढ़ गया उम्राव आउची उम्राव जी वाँ वाँ चलो आज़ चलो अमीरन बिटिया अमीरन बिटिया बिटि तुम्हारे लिए बताशे अमीरन अभू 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 लगता है कोई बुरा खाब देखा जो उठके पैट गई खाब तो अच्छा था अभू को खाब मी देखा था हाँ आज़ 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 ज़ए आज़ उसे ये सब पहने को मिला, जिसने बताशी से वहतर कभी कुछ न खाया हो, उसे जर्दा और मुतंजन खाने को मिलने लगा, तो पागल न हो जाएगी, साथ खेलने को दोस्त मिले, बिस्मिल्ला, खुर्शीत, गोहर, उनसे मिलने के बाद, उन्ही की तरह बनने की ख्वायश भ मौल्वी चाहब और बुअहा हुसेनी ने अबबू और अम्मी की कमी महसूस नहीं होने लगा मैिताיל है, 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 तौभ्ला तौभा तौब इटपना तौब इजा उनसे म own? यह नित खाट यह कहां आइ harод और भूर शेढ़ एंधे हैien, श्याश excited. रह devil, बाङोँ जायोँ क्यां सिर्वा इसे, सब देखाँ कförि दुमें आज बा whitman कनि आ यह थे। कि लूट घृषकेज के करल तारीम सोड फूवाश है टालीम सुरू हो गई तो पढ़दे लिखने के साथ रूम्ट़ की तरीदा और सज़ sistा निक बुआ हुसेनी ने बात करवाना सिखाया तो मौलवी सहाब ने शेरोशायरी से तारूफ कराया हासाब ने सुर्तार से पहचान करायी और गुरुजी ने धिरकना सिखाया पाव में पासेब की जग़ा घुंगरु आ गया देखते ही देखते बच्पन कहीं पीची छूड़ गया और जवानी ने दर्वासे पर दस्तक दी गोहर मिर्जा यह क्या मजाख है चहरा नजर ने आता अच्छा है ना चहरा नजर ना आए तो अच्छा है इतना हसीन चहरा हो तो अपनी ही नजर लग जाती है रहने दो हम कहां के हसीन है हसीन तो है बिसमिल्ला खुर्षीद अमीर जिनके चहने वाले उनके नाज उठाते हैं रोजने नजराने पोशाकी कहने खिदमतकार खादीमाय और कभी भूले भढ़के हम उनके हाँ पहुंच जाए उम्रा अच्छा वा तुम आ गई वो मेरी ज़रा पान की तष्टरी लेके आना तो किसी ना किस माले भगादेती हैं मैं मैं जांती हो क्यों तर्ति हैं तुम सब्सक्राइब कहीं तुम्हारा चेहरा देखने के बाद कोई दूसरा चेहरा ना भाएगा वह हमैं तुम्हारा उन सबके आशिक तो उनकी जुल्फे भी सवारते हैं एक हम है सब घुदी करना पढ़ता है a किaza री किई थीचर खुब तुमने अरे तो क्या हुआ यह पहली बार चुछ रहा हूं तुम्हेशा BACHS 보면 की यह झाया और भष्पन की बात अर लगा मत देखिवा रहा हुआ तुम्हे Mirdood he Kya Bardzo वह रहाए जो दफाओ यहां अरे बुआ मैं तो अमराव के खाल बना रहा था बखवास मत कर मैं तेरी रगरग से वाकिफ लड़कियों के इर्दगिर्मन राता रहता है वो तेरा मुआ बाप भी ऐसी था कहने को नवाब था पर एक दोमनी टेकवा बेसा ही नहीं छोड़ी द पर दफाओ इस मुए पर गुस्सा भी आता है और तरस भी आता है तुम भी कहां उस उबाश के जाल में उलज गई क्या करती इन रुखी उलजे बालों से तंगा गई थी आपको भी तो हमारे लिए वक्त नहीं है सच पूछो तो किसी को भी नहीं है है हानम साहब को भी नह चोटा नहीं करते बिटिया वक्त पदलती देर नहीं लगती उम्राओ का भी वक्त आएगा आपर का अंग नाचूताई मैया का अचरा बोली चरैया पावे बस एक पिंजरा क्या बात है विटिया तुम्हारी आखों में नमी यच्छा नहीं लगता भई जी कुछ नहीं बस यूही बच्पन का सुना गीतिया ता क्या अगली जनमोही बिटियाना कीचू अब बच्पन गया उसके साथ भाष्या भी चूट गई अब तो खड़ी बोली में कहना सुनना होगा जी बच्झा वेशा में का वाष्या थारैकों वी क्या मैं जाना होगा तुमने घ्र होसा उस यूह फुष्या भाष्या अंए भी आहिए पले songs वाह, पत्थर पे गिर जाएं तो पैमाना बना दें, बहुत खुब, और वेठी, आखे की जगा नजरें कर दो, आखें नहीं गिरती हैं, नजरें गिरती हैं तो अबा, ये बात तो उस्दाद ही कह सकते थे ना, शुक्रिया अरे, ऐसे शुक्रिया अदा नहीं होगा, अब हमने तुमारी मदद की, अब तुम्हें हमारी मदद करनी पूलेगी, आपकी मदद और मैं? क्यों नहीं? होकुम फर्माईए, एक मिस्रा हुआ है, हमने छोड़ा था जमाना चेने पाने के लिए, अब तूसरा मिस्रा नहीं हो आपहला, अब तुम सुझाओ पानी के लिए है जाने के लिए, जमाने के लिए हमने छोड़ा था जमाना जिनहें पानी के लिए है लो वही छोड़ मैं हमको जमाने के लिए वाह सुभान अल्लाह, क्या दिमाग पाया है तुमने, आज तो तुम्हें सच मुच इनाम देने को जी चाहता है, बोलो, क्या चाहिए तुम्हे, मांग लो, मांगो ना, आप देंगे, जो नहीं, तो एक दोना भर बताशे ला दीचे ना, बताशे, मेरे अबबु हर शाम लाय करते कि सोच में पढ़के, मौलवी साहब, तुमने तो हमें जिन्दगी भर के लिए बांध लिया, अगर जिन्दगी ने वफा की, तो हमारी शवकत हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी, मगर आप बताशे नहीं लाएंगे, अरे, लाएंगे, वो लाएंगे, लाएंगे पत्ताउ अर favol उठाष इसे भुष्मने चैटे ड़ू, यह मुठी हमेशा तुम्हारी इफादथ करेगी आदाव आदाव कश्रीफ रखें जी शुक्री बिसमिल्ला जी जर देखें क्या सीख है आओ आदाव खानिम साब उम्राओ पुर्शीव जी आदाव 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 यहीं सही मौका है पहला मुझरा, पहली पार, इतनी बड़ी महफिल, पुरा लखनो वहा होगा तो अच्छ ही है ना, एक ही रात में तमाम लखनों को अपने फ़न का जल्वा दिखादागा दिखादागा हीरा अपनी चमक से वाकिफ नहीं होता, सिफ चोहरी को इसकी पहचान होती है तुम हमारा बेश कीमत मौती हो, और अब वाक्त आगया है, मौती को सीव से बाहर निकारने का जाओ, तैयारी करो जी खानूसाब जी खानूसाइब जी खानूसाइब तरह देखे देखे पुस्ताख ही माफ मगर आपने अच्छा नहीं किया उम्राव का इंतखाब करके आपने हम सब को नीचा दिखाया खानम जो भी करती है सोच समझ के करती है आप मुझे भी तो चुल सकती थी मैं तो अपकी अपनी अलाद हूँ एक बात अच्छी तरह जान लो बिस्विन इस पेशे में जस्पात या रिष्टों की कोई पीमत नहीं होती फुदा जूट न बुलवाए हम मम्ता से महरून नहीं है लेकिन जो भी करते हैं वो इसलिए कि तुम मासाइश की जिंदगी गुजार सको उम्राओ का नाम होगा तो कोठे को शोहरत में लेगी और शोहरती दौलत का सरचश्मा है उपर वाले ने जब सीने में दिल रखा तो उसमें महबत भी अदा की है परबूर मुहबत और वो पूरी की पूरी किसी एक शक्स पर लुटाने के लिए वाह, सुभान अल्ला जिस रात मेरा पहला मुझ्रा लखनों के किसी रईस की हाँ था वो शक्स मुझे मिल गया वो शक्स मुझे मिल गया वो शक्स मुझे तौबा मेरी अंगूठी गिर गए वीवी साहब कहाँ गिर गए पता नहीं यहीं कहीं होगी इधर इधर देखिया कहाँ गिर गए आप इसे ढूल रहे है जा शुक्रिया शुक्रिया वा वा वृ वी समजया देय पिर भी हम को लियो लियो आयो वाव अबराव वाव वाव सलाव सलाव तुम्हारी महसिल में आ गए है तुम्हार महसिल में आ गए है तो क्यों ना हम ये भी काम कर ले सलाम करने की आरजु है सलाम करने की आरजु है इधर जो देखो सलाम कर ले वाँ याँ वाँ वाँ तुम्हारी महसिल में आ गए है तो क्यों ना हम ये भी काम कर ले सलाम करने की आरजु है इधर जो देखो सलाम कर ले ये दिल है जो आ गया है तुम पर वगर न सच ये है बंदा परवर जिसे भी हम देख ले पलट कर जिसे भी हम देख ले पलट कर उसी को अपना हो लाम करने सलाम करने की आरजु है इधर जो देखो सलाम कर ले बहुत सी बाती है तुम को कहनी बहुत सी बाते है हमको कहनी बहुत सी बाते है तुम को कहनी कभी जो तनहा मिलो कही तुम कभी जो तनहा मिलो कहीं तुम तो बाते हम ये जमाम करें सलाम करने की आर्जु है इधर जो देखो सलाम करने वो लेला मजनू की हो महबत किशीरी फरहाद की हो उल्पत वो लेला मजनू की हो महबत किशीरी फरहाद की हो उल्पत जरा से तुम जो दिखा जुरर तो हम भी उन जैसा नाम करने तुम्हारी महफिल में आ गए है तो क्यों ना हम ये भी काम कर ले सलाम करने की आर्जु है इधर जो देखो सलाम कर ले तुम्हारी महफिल मुझरा इतनी बड़ी महफिल कैसा रहा? बस आपकी तालीम, दुआए और अल्हा करो कुछ ठीकी हो गया अरे खड़ी हो जाओ खड़ी हो जाओ नजर उतार दू बिट्या की अरे आज तो उम्राओं ने कमाल ही कर दिया पूरे नकलों का दिल जीत लिया अल्हा पूरी नजर से बचाए अच्छा कर रही हो हमारी उम्राओं तो पहले ही नजर के कादल थी इस मुझरे के बाद तो सच मुझ बेमिसाल हो गई होगी ना जाने कैसी कैसी नजरें लगी होंगी इस पर हमारी उम्राओं के साथ एक रात कुजरने को पर उम्राओं की सोबत तो किसी नसीब वाले को ही मिलेगी हाँ और इजाज़े देंगे हम उसे जो सबसे उंची रखम अदा करेगा बहुत महंगी है उम्राओं की नतनी आज से तुम शीश महल में मुन्तकिल करती जाओगी जहां तुमारे आश और असाइश की सब इंतिजाम होंगी मैं वहाँ अकेली है पेशच मैं कही नहीं जाओगी यही रहोंगी आपके पास अले बच्पन से आपकी आगोश पे पली हो दूर कैसे जाओँगी अले तूर कहां हम लोग आसपास ही तो है और फिर बिटिया हमारा एक गोशा अब तुमारी शान के शाया नहीं आप तो एसी बाते ना करें मैं अवेश आपकी अवेरन रहोगी कुम राओ बच्पन बहुत पीछे छूट गया अब अपने आपके साथ जीना सीखो जाओ पिटिया शीश महल तुम्हारा इंतजार कर रहा है एक पूरी दुनिया तुम्हारा इंतजार कर रही है रुको यह लो यह आइना साथ लेती जाना आप चोरी चोरी अपने आपको देखने की ज़रत नहीं है हम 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 वह खुश हाँ किस मुझ से तारीफ करो उम्राव कल रात का मुझरा बस यू समझ लो पहली बार खुद रागिनी को गाते सुना और बिजली को नाचते हुए देखा इतना भी मचढः कि किरू तो चक्नाचूर हो जाओ मेरा खुदा जानता है तो मिससे भी ज्यादा तारीफ के काबिल सच पूछो उम्राव तो बरसो में इतनी खुश नहीं हुई यह बात तो सच है मैंने हमेशर तुम्हें उदाज ही देखा है महबबत की मार ऐसी ही होती है मगर महबब तो खुशी ही खुशी है ना मजा मगर जुदाई और दूरी जानलेवा होती है खुदा ना करें तुम पर कभी ऐसा वक्ता है मगर महबबत करोगी ना तो जानोंगी उम्राव खानम साथ तश्रीफ ला रही है जुग जुग जियो उम्राव तुम्हारे सलाम ने वो कमाल किया कि नवाब सुल्तान की रूप की गहराई तक पहुच गया मू मांगी तेने को कह गए नवाब साहब आज जाए तश्रीफ लाएंगे और तुम्हारी खाफगाह में गुजारेंगे उनका दिल जरूर पहला देना हुम् चलो उम्राव तुम्हें भी तुम्हारा नवाब मिल्या पर यह नवाब सुल्तान है कौन? होंगे कोई बुड़े खुषट एक पाओ कबर में लटकाए उम्राव की महबत का खाफ सजाए जान दे देंगे जान देंगे हुम्हें के भी उम्राव जैसी हूर मिले ना मिले जान दे देंगे हुसन के दर पर मौत का इंपजार कौन करें उम्राव नवाब सुल्तान तश्रीफ लार है कैसे है वो हम ऐसे है नहीं जो आईए हुजूर किसी के दिल का पयाम ले लो निगाह भेरो सलाम ले लो आप आप है जी क्यों आपको हैरांगी हो लिया जी दरहसल यहां सबका यही ख्याल था कि नवाब सुल्तान कोई बड़ी बुसर्गोंगी किलोरी लीजी नहीं जी नहीं शुक्रिया जी नहीं शुक्रिया में का शौक फर्माएंगी जी नहीं तो किस चीज का शौक है आपको हमें तलाश है शौकी और अधाकी और वो दोनों चीजे आपको देख कर ही मिल गई हलाँ बातें बड़ी खुबसुरत करते हैं आईए यहां बैठिये क्या सोच है हैं हजारो सालों में करोडों ने आसमान में चांद को देखा है पर शायद मैं पहला इंसान हूँ जिसने चांदनी को पनी पाहू में ले लिया है है अगलाव है अगलाव गुस्ताखी माव नवापसाहा आई आपकी महफिल तयार है इतनी भी क्या जल्दी है अगलाव जल्दी है अगलाव नवापसाहाँ तुम जो पासा गए हम जो शर्मा गए राज दिल पागए तुम भी पहले पहल हम भी पहले पहल तुम भी पहले पहल हम भी पहले पहल जब निगाही मिली, दिल मी कलिया खिली, जैसे लहरा आगे, तुम भी पहले पहल, हम भी पहले पहल, तुम भी पहले पहल, हम भी पहले पहल, मसल की रात में, हाथ है हाथ में, बात ही बात में, बात पहुची कहा, वसल की रात में, हाथ है हाथ में, बात ही बात में, बात पहुची कहा, एक मुलाकात में, देखा ये खाब तो, दिल है बेताब तो, दोनों भबरा गए, तुम भी पहले पहल, हम भी पहले पहल, तुम भी पहले पहल, हम भी पहले पहल, हुआ है इश्क एक तीर है, इश्क तकदीर है, इश्क एक खाब है इश्क जन्जीर है, इश्क एक तीर है, इश्क तकदीर है, इश्क एक खाब है इश्क तकदीर है, जिसका दिल नाम है, वो तो एक जाम है, जान चलका गए, तुम भी पहले पहल, हम भी पहले पहल, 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 मुबारक हो, मुबारक हो खानम साहिब, हमारी उम्राव उम्राव जान हो गई है मुझ मीचा तो कीजिए, यह लीजिए यह तो अच्छी ख़वर सुनाई ती, लेकिन इस पात का ख्याल रहे कि नवाब सुल्तान उम्राव की गिरिफ में इस तरह आ जाए कि वो उन्ती कम्सोरी पचाएं, उम्राव के पहलो सो के गहीं जाही न सके इस तरह के रही साथी रोज रोज हाथ नहीं आती जी खानम साहब, खयाल रहे है, अच्छी अच्छीद, मुबारक हो, शीरी नी नोश वरमाईए हमारी उम्राव जान हो गही है, बबारक हो बख बहुत-बबारक हो क्या बात है गौहर मिर्जा लवा भी खून जोर मा रहा है क्लोड ए See मू मिठा कर हमारी उम्राव जान हो गई है नहीं बुआ, कल रात एक कड़वी गोली निगल गया था, उसकी कड़वाट का मज़ा तो लेने दो चलने गोडे, कड़वाहटी रहने दे सुना है नवाब सुल्तान आच्छाम फेरा रहे हैं? बिल्कुल सही सुना है, इसलिए तो हमारी उम्रावजान को समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या पहने? ओफो, लगता है उम्रावजान को नवाब सुल्तान से महबबत हो गई है हमें भी कुछ ऐसा ही लग रहा है खुब लेकिन खानम सहाब चाहती है कि जादू उनका नहीं आपका चलना चाहिए ताकि आप उनकी कमजोरी बन जाए और अगर वो हमारी कमजोरी बन गए तो तो कमभध दिल को समझा ले ना पर नवहीं खता करोगी जो कभी मैंने की थी महापत खता है तो खता ही से तो खता है तो दिले नाता तुछे पुआ क्या है तुछे नाता तुछे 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 पुआ क्या है आपको भाए हम गई कब थे अच्छा जी जड़ा देखें हमारे पहलों में आए क्या देख रहें आप हमारी तक्दीर जी नहीं अंगोठी तेखना चाहती थी कि आपने पहन रखी है या नहीं खुदारा इसे हमेशे अपने उगली में रखिएगा और कहीं कुम करती तो बहुत मार पड़ीगी कौन मारेगा हमें हम और कौन अच्छा जी बात यहां तक पहुंच गई उससे भी आगे जब हम छोटे थे ना तब एक चल्ला कुंकरतिया था माह ने इतनी जोर से तमाचा लगाया कि दिन में तारे नसर आगए दर्द तो बहुत हुआ होगा दर्द इतना नहीं हुआ दर्द इतना नहीं हुआ रोना बहुत आया अच्छा बताइए कल रात में इंदची आई आपके खयालने आमें जगाया रखा और आप हम तो रात भार अपने मसीहा के बारे में सोचते रहे बादा कीजिए जब तक जिंदगी रहे आप रोज हमसे मिलने आएंगे बादा तो करने पर निभाना मुश्किल होगा क्यों क्योंकि अब भाजूर ने हमारी शादी सभा से तैय कर दी है सभा कौन है ये सभा हमारे खाला की बेटी आपने हमारे होते हुए किसी और के बारे में सोचा ये हमारे लिए मौत के पेगाम से कम नहीं चले जाएए यहां से खुदा के वास्ते आप हमें तनहा छोड़ दीजे वो बदनसी प्यार की निशानी वो अंगुठी लोटा दीजे पहले आप हमारी अंगुठी लोटा ही हैं कभी नहीं क्यों? क्योंकि हमने महपत की है और सिंदी की भार इस अंगुठी को उपने पास रखेगी अंगुठी लोटा ही है और जाएए बस सुम रहा हूँ बस बस हम कीसी से शादी करने नहीं जा रहे हैं बस यही देखना चाहते थे कि आपको दिल में अमार ली कितनी मुहपत है यानि कि आपको हमारी वफा पर शक था नहीं हुजूर नहीं और अगर था तो अब बिल्कुल नहीं है हम बादा करते हैं कि हम आप ही के साथ रहेंगे हमेशा हर रोज उम्रा से मिलने आएगे रोज रोज अच्छा आप हमसे तो वादा करवा लिए अब आपकी बात करें आप जहां है महां दिन रात महुपत के सौदे होते हैं जिस्प बित्ते हैं आप यगीन से कह सकती हैं कि आप हमारी और सिर्फ हमारी हैं वुद्रीए इसका मतलब आप हमें बाकी तवायवों की तरह समझते हैं ना तो हम कोठी पैदा हुए और नाही बाकी कोठेवालियों की तरह हैं हम अमीरन थे और राज उम्राव जान है और हम भी उसी अमीरण के दीवाने हैं जो फैजाबाद के बतनसीब घर में पैदा हुई और मजबूरी के आलम में यहां लाई गई हैरान के ओर ही है हम अपनी मेबुबा के बारे में सब कुछ चान चुके हैं चलो सुला हो गई पहली बताएं आपके सब्बा केसी है खुबसूरत है हमसे भी स्यादा बहुत स्यादा इतनी की हमें लगता है कि हम उसके काबिल नहीं है कमाल है आप उनके काबिल नहीं और हम आपके काबिल नहीं तो होगा क्या हमने कब कहा कि आप हमारे काबिल नहीं है अभी अभी तो आपने हमें बेवफा कहा उसके पहले आपने भी तो हमें बेवफा कहा है पर कितना है कि आप बेवफा करके भी नवा भी रहेंगे और हम वफा करके भी तवाइवी रहेंगे कौन किसको यहां भला संजा हमने क्या संजा तुमने क्या संजा बेवफा हमने तुमको संजा सनम तुमने हमको ही बेवफा संजा जूते इल्जाम मेरी जान लगाया ना करो जूते इल्जाम मेरी जान लगाया ना करो दिल है ना जुक इसे तुम ऐसे दुखाया ना करो जूते इल्जाम मेरी आखों में जो अच्छे नहीं लगते आंसो तु जलाया ना करो मुझको सताया ना करो दिल ना जुक इसे तुम ऐसे दुखाया ना करो जूते इल्जाम तुम किसी और की खिसमत में हो तुम मेरे नहीं तुम किसी और की खिसमत में हो तुम मेरे नहीं ये अगर सच भी है तो मुझको बताया ना करो दिल ना जुक इसे तुम ऐसे दुखाया ना करो जूते इल्जाम अभी आले हो अभी पेगे अभी जाते हो अभी आये हो अभी बैठे अभी जाते हो सिर्फ एक रस्म निभाने को तो आया ना करो दिल है ना जुक इसे तुम ऐसे दुखाया ना करो जुक इसे तुम ऐसे दुखाया ना करो जुक इसे दुखाया ना करो कते हो जयां जानते हैं यह इसलिए तो अंधर जा रहे हैं हमारी महमान बैठे हैं? बैठे हैं तो भगाय भी जा सकते हैं इसने जो दिया है उससे दुगना दे सकते हैं हम निहायत पेउदा इंसाने आप लगता है शरीफो में उठने बैठने की आदत नहीं आपको अरे वाह! तबाइफ के कोठे पर बैठे हो और शराफत की दोहाई दे रहे हो आप हद से बढ़ रहे हैं ऐसा ना हो कि हमारा पठानी खुन खॉल उठे और आपकी जान की लाले पड़ जाए बहुत देखा है ऐसे पठानी खुन को इधर आओ मेरे पास आओ उम्राव जान मार डला खुन गार आओ यह क्या कर दिया आपने मौमध अफजल इन्हें जल्दी हकीम के पास जाए मार डला मार डला अब क्या होगा नवाब सहब आप यहां से निकल जाएए हम यह सब संभाल लेंगे हम यहां से नहीं जाएँगे यही रह कर हर बात का सम्दा करेंगे लिल्ला चाहिए आपको हमारी जान की गसब इस वक्त यहां से जले चाहिए क्यों डर गई एक पठान के बच्चे से पहला बढ़ा है आपकी जान से बढ़कर और कोई चीज नहीं आप कह रही हैं तो जा रहे हैं हमारे कहने पर वो चले तो गए मगर फिर कई दिन तक न कोई खबर आई और न वो आए हम उनसे मिलने की दुआ करते रहें करते दो लो आए और न वो आए खबर आए और आए आए और आए कि अच्छा की कसम यह उदासी तुम्हारे चेहरे पर बिल्कुल अच्छी नहीं लगती तक तीर में उदासी हो तु कोई क्या करे और अगर मैं सुदासी को खुशी में बदल दू तो इना मिलेगा तु मेरी खुशी का नाम जानते हो जानता हूं वो कमबक सुल्तान उसी की ख़बर लेकर आया हूं तो सुनाओ ख़बर पहले नाम कहते हैं हम तु नहीं आ सकते आप तो आ सकती हैं कहां उनके दोस के घर मैं पता जानता हूं तु ले चलो ना मगर खानम साहब उन्हें मैं संभालूगा खुदा तुम्ही खुश रखे एटिया आदाप मौलवी साहब आदाप अरे अपने बताशे तो लेती जाओ आपको हमारे बताशे याद रहे लेकिन आप जल्दी में कोठे से बाहर कहां जा रही हैं जाहें भी तो आपसे जूटना कह सकेंगे लभाब सुल्तान से मिलने जा रहे थे वो पठान जी बेक बंदा लगता है आपको पसंद है अल्ला मददार हो जाहिए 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 जल्दी कीज़े जल्दी य bland Judge जाहिए जल्दी कीज़े जाहिए जाहिए क्यूल जाओड़निस क्यूल आर्प क्यूल क्यूल that's hot अगें तरसकें आपको देखनी के लिए. अधाब. आधाब? अप है अपारी दोस्त अशरफ और आप है उम्राव. आजकल हमारे दोस्त की जबाँ पर एक ही नाम है अम्रा, महातर्मा, यह मेरा गरीब खाना है, और मझे कबाब में अड़ी बनने की आदत नहीं, लियाज़ा इजाज़त चाहता हूं, खोदा हाफिस, खोदा हाफिस, खोदा हाफिस, बड़े दिल्चस्प आपके दोस्त, जानते हैं कि महबत की दास्तान लंबी होती है और वक कम, सोचल दिये, वैसे मुहपत के दो पल एक उम्र के पराबर होते हैं, बातों में भी वही जादू है जो आपकी आखों में है, देखा हमें कुछ ऐसे के बहका दिया हमें तुमने तो खाब देखना सिखला दिया हमें उस जिन्दगी से कैसे सितन का गिला करें जिस जिन्दगी ने आप से मिलवा दिया हमें देखा हमें कुछ ऐसे के बहका दिया हमें आखों में हैं नशिले बहुत जुफ में लहर आखों में हैं नशिले बहुत जुफ में लहर दर्या ये कैसा खुसन का दिखला दिया हमें हर मालों का जहां मुहबत की दास ता हर मालों का जहां मुहबत की दास ता हम क्या कहेंगे आपने क्या क्या दिया हमें देखा हमें कुछ ऐसे के बहका दिया हमें मनजर तमाम रंग में दूबे हुए से हैं मनजर तमाम रंग में दूबे हुए से हैं तुमने ये किस मकाम पे पहचा दिया हमें ये आप है की आया है मौसम बहर का ये आप है की आया है मौसम बहर का शाराब कर दिया हमें महिका दिया हमें देखा हमें कुछ ऐसे के बहका दिया हमें तुमने तो खाब देखना सिखला दिया हमें उस जिन्दगी से कैसे सितम का गिला कर जिस जिन्दगी में आप से मिलवा दिया हमें आप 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 किदर जी नवाब सुजदान से मिलने उनके दोस के घर पर उसकी ये जुर्रत तुमने उसे रोका नहीं जी बहुत रोकनी कोशिश की पर इश्क पर जोर नहीं बिस्मिल्ला खुदा के वस्ते खुर्शीच से ताल की तमीज सीखो कौन थी वो अम्राव जान लखनव की मशूर तबायो तुम्राव जान लखनव की मशूर तबायो रहिसा अ जा गई बननो कहां गई थी जी वो नवाब सुल्ताने बुलवाय था उनकी दोस्त के हाह, बहीं गई थी हमारी इजासत के बगेर, तुम जानती हो ना, कि हमारी इजासत के बगेर यहां ना कोई अंदर आ सकता है, ना बाहर जा सकता है यह खानम जान का कोटा है नवाब सुल्तान खुदतार भी है और समझतार भी जानते हैं हमारे वक्त की कीमत खानम साब के खिदमत में पेश करने पड़ती है ये रही कीमत तुम तो ऐसे कह रहे हूँ जैसे कोई जुल्म हो रहा है जी नहीं, करम की पारिश हो रही है और हमारे करम को भूलिएगा नहीं, ओराव जान जी, खानम साथ क्या बात है उम्राव, खानम तुमसे खावा कियो है क्या बताएं हम नवाब सुल्तान से मिलने क्या चले गए बस गुना हो गया हाँ, तो आखिर आपको मुहबद हो ही गई ऐसा ही समझ लो खुदा खेर करे उम्राव जान हम महबद के सुदागर है मगर हमें महबद करने का हक नहीं है मगर हम मजबूर है इसलिए तो ये शेर लिखा है क्या लिखा है, जरा सुनाओ तो जान देना किसी पे लाजम था सिंदगी यू बसर नहीं होती सुभान अल्लाः हमारे प्यार के बिंगे आसमान जो रही थी अर्मान पूरे हो रही थी और चाहत थी कि एक दूसरे के सिवाय कुछ दिखाई न देता था एक हसीन खाब देख ही रही थी कि बस हमने शेर लिखा है सुनाइए एक शातिर चोर दिल मेरा चुरा कर लेगे हमग्तर सब सोती के सोते रहे अब हम सुनाए एक शातिर चोरनी ने मेरा चुरा के लेगए हम जानती थे आप चोर और चोड़नी को जरूर मिलवा देंगे हुजूर नवाब शुजात अलीखा साथ तश्रीफ लाए हैं आपसे मिलना चाहते हैं बुलाईये अब क्या होगा आधाब अब गालिमन उम्राव नाम की तावाइफ हैं जी बहुतर होगा कि आप यहां से तश्रीफ ले जाएं अभी इसी वक्त हमें अपने बेटे से कुछ अकेले में दो बाते करनी हैं खुदाफिस अबु आपने उम्राव को बेज़द करके बाहर निकाल दिया इसमें सिर्फ उनकी बेज़दी नहीं हैं हमारे भी तोहीन है और हमें यह अच्छा नहीं लगा अच्छा उम्राव की बेज़दी आपको बेज़दी लगी और आप जो हमारे फर्मान के खिलाब जा रहे हैं उसका कुछ नहीं हमने आपसे कहा था कि उम्राव को मिलना मत हम उम्राव से महबबत करते हैं महबब बर्कुदार महबबत वो जिस्वा है जो दूआ बनके बाप की सांसों से और दूद बनकर मा की च्छाती से निकलता है दौलत से खरीदी हुई महबबत महबबत नहीं हवज है अब आप हमारी महबबत की पाकीज़गी पे उंगली उठा रहे हैं हमारी महबबत की पाक है ये सिर्फ खुदा जानता है और आप खुदा नहीं है सल्तान अब आप बत्तमिजी पर उतरा हैं कुफर पकने लगे हैं मत भूलो जो दौलत आप उस तवाय पर लुटा रहे हैं वो आपकी नहीं हमारी है हम आपको बेदखल कर सकते हैं तो फिर हमें बेदखल कर दीजिये क्योंकि उम्राव हमारी सिंदगी से बार नहीं जाएगी ठीक है तो हम अभी इसी वक्त आपको बेदखल करते हैं अपनी जिंदगी से, रुपाए पैसों से, घर से और जायदास से आप आप बेदीए, साखेरिय थे अईर साखेरिय थे आप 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 बेदीए सौनकी के अद्बा बावां पहु नहीं तो नहीं उनकी अबावा पहुँच कह थे, महुत कुद्स्समे थे सुल्टान से अकेली में बात करना चाह रहे तो तो क्या तब से दिल तक तक कर रहा है तुम जाओ ना जाके पता करके आजाओ कि क्या हो और क्या नहीं मैं खुदा के वास्ति जल्दी खबर लेकिया ना मैं इंतिजार करोगी वा कोहर मिर्जा उसने फर्माज भी की तो रकीब की खबर लाने की उम्राओ, उम्राओ, क्या खबर, कुछ बोलती क्यों नहीं, खबर बुरी है इतनी बुरी भी नहीं पर अच्छी भी नहीं है, कुछ मुह से भूटो तो बाप पेटे में टकरा हो गया, नौबत यहां तक आगी कि नवाब सहाब ने बेटे को बेदखर कर दिया अपनी दौलत से, अपनी जायदाद से, और शायद अपने घर से भी मगर क्यों? नवाब सुस्तान, तुम्हारे महाबत का दम भरते हैं, और नवाब सहाब को ये बात एक आख नहीं बाती हमें तना चुरतो हुई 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 कार से ऴाव जार समें आपके तके एका है तक यार टियस्ट कशा है मुझा एकर डॉय है तम्हें यकिने कि तुम्हारे वह नवाब सुल्तान आएंगी खानम साहब, आप नवाब मैसाडम पैज अदान आदाब तस्वीव, तस्वीव रखें? अधाप, आधाप, अल्याप अल्लाभ खेर करे यह तमंचा जी जी संजाए लेगन आम तू सुनते आये कि जिस कोटे पे गोली चल जाए उसका नाम और भी रॉशन जाता है लेगन आप यकीन कीजिए हमारे तमंचे से गोली नहीं चलेगी छोड़िये मुए तमंचे को, जरा कलाई आगे बढ़ाईए, फर्माईए, हमारी कोठे की कौन सी रौनख पसंद पिरेंगे आप, अबरावजान, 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 आप हमें पान नहीं खिलाएंगे, अबरावजान के हुस्निके चर्चे ही, हमें आखी चलाएं, खानम सहाब, क्या दीजे, हम इनकी दिल जोई न कर सकेंगे, हम नवाब सुल्तान की हो चुके हैं, और उनकी वफा काही दम भरते हैं, सुन लिया आपने, खुदा जूट न बुलवाए, इनकी वफाओं के सामने हम भी मजबूर हो चुके हैं, बहराल हमें उम्रावजान के दीदार हो गए, जहन नसीब, तो फैज अली साहब, हमारी यहां और भी रौनके हैं, जैसे के खुर्शीर, बिस्मिल्ला, हुसना, जीनत, आप किसी का भी इंतिखाब कर लें, जह नहीं, हमारी बदनसीब है कि हम उम्रावजान को चाहते हैं, और उम्रावजान कीसी और को चाहती है, मगर हम मायूस नहीं अगर जिन्दगी ने वफा की, तो फिर मिलेंगे, और हाँ, उम्रावजान की एक जलग और आपके वक्त की कीमत, शुक्रिया, जैसाली को आपने कदमों में एक पल के लिए जगा दी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा आफिस, खुदा आफिस, खुदा आफिस, अधिए तेड़ी है, लेकन आद में है दौलत मन, नवाब सुजात अली की नाम, कहोत है था कहाता है? एक हम सुनिए जी, हुछा हुछा कि आफिस, शुक्रिया, आप भीता रहेगा आइस्ता बोलिए वो सुन लेगा सुन लेगा तो सुना करें हमें परवाह है क्या हम कहे देते हैं हम और बरदाश्ट न करेंगे पेगम वो हमारा दोस्त है समझने की कोशिच कीजिए तुनिभाव दोस्ती हमें एजाज़त दे दो हम यह घर छोड़कर चल इस वक्त सब घ्यरे तो है शरापी है हमने खूपी है पीतेंगी तो नहीं कैसी बाते करें यह ज़ितेंगी तो नहीं कैसी बाते करेंगे यह जद्विताब करेंगे कर रहे थे कि हम उम्राव जान के पास जाएंगे स्वामे ने याले है करम किया अपने है शुक्रिया नभाप साफ हमारे पास रहेंगे अदाग आईए चलिए हम भी गर हुए है हम भी गर हुए है बे सहारा नहीं चलिए जी आईए आप हमें सुलानी की कोशिश करनी है क्या आपको लगता है कि आज हम पहली बार नशे में हैं नशे में हम आज से थोड़ी हैं वो कौनसी घजल थी हाँ इधर चो देखो सलाम कर ले खुलाम कर ले यह क्या कह रहें आप आप तो हमारे सर्दाज सर्दाज बेघर बेरोजगार कंगाल सर्दाज मजाक ओड़ाने के लिए और कोई नहीं मिला आपको खुदा के वासे ऐसी बाते ला कीचिए क्यों यकीन ने होरा की अम बेघर हैं जाएए हमारे अबा हुजूर से पूछे नवाब सुझात अली खान चार महीने के थे उनकी गोद में हमने पिशाप कर दिया तो उन्होंने अब उठाक के फर्ष पे भेग दिया तो आज अपनी जिन्दीकी से बाहर भेग के कौनसी बड़ी बात की हाँ, एक बात है आप हमें अपनी सिंदीकी से बाहर तो नहीं पेगेंगी कि क्या कह रहे हैं आप ही तो हमारी सिंदीकी है हम भी आपको हमारी सिंदीकी से बढ़ कर चाते हैं लेकिन अगर पेवफाई की तो एक बात याद रहे यह पठान आपको काटके अपनी सिंदीगी से बाहर भेगते का ठीक है काटके भेगते मगर क्यों ऐसी बाते कर रहे यह सब ठीक हो जाएगा आपके अपऊ आपको गले लगा लेगे हां कंहल है ! हम यहां महबत की बाते कर रहे हैं और आप हमारे अब्बात जोर की बाते कर रहे है क्षिग कहीं आपको हम पे रहम तो नहीं आरा हम तो खोदी रहम के काबल हैं किसी और पे रहम कैसे करेंगे जरा इधर दिखें देखें आपकी आखों में साफ नसर आ रहा है रहम रहम वो भी आपके खुलाम के लिए है खुलाम खुलाम की जगह यहां नहीं है यहां है यह क्या कर रहे हैं यहां रही हमारे पास नहीं हम आपके खुलाम हैं सुनिये यह क्या बचपड़ा है उठिये पलंग पर चलिये आजाए चलिये उपर लेकिन हम तो उम्राव जान की खुलाम हैं खुलाम तो फिर हम भी आपके खुलाम हैं हम भी यहीं बैठते हैं ठीक है फिर यहीं सोचाते हैं ठीक है यहीं सोचाते हैं खुलाम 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 यह रीजी खानम साहाँ जचे गाना खुर्शी दिये देखो इतनी बारी के इसकी करही हैं बहुत बारी को बहुत दुदा है आपे बहुत सजेगा आप यह दुछाला देखी आप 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 इसके कढहे देखे वज़ सबस्ते मेहंगी दोहर है वो दिखाव यह नवाब सुल्तान से कहा हमने याद कि यह रीजी खानम साहब आप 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 हमारे नजदीब बैठे खबर मिली थी कि आप राथी को तश्रीफ लिया थे और खुदाना खासता अपकी तबियत खराब थी आप कैसे हैं जी ठीक हो अल्ला आपको हमेशा ठीक रखे लेकिन हुआ क्या था कुछ खास नहीं और तरते ख़र सुनी थी कि बड़े नवाब साहब के साथ कुछ कहा तूनी हो गई थी नवाब साहब गर्मी तो सब होता ही है किसी भी बात को दिल पर मत ली ज़े गा हाल बद्द जहां तक हम उन्हे जानते है सारी दॉलत बड़े नवाब साहब के हाथ में है जब चाहे महर्वान हो जाए, जब चाहे हाथ रोक लें मगर खानम सहाब तुम बीच में मत बोलो हम तो एन्हे दुनियादारी की बात समझा रहे थे खुदा जूट नबुलबाई नवाब सहाब आप जैसे रईसी तवाइफ को एक दर्जा देते हैं वरना बिचारी, तवाइफ की क्या उकार? महबत को लेकर बैठेगी तो खाएगी, क्या? तवाइफ का तु सिर्फ एक रिष्टा होता है, वो है दौलत से बिल्कुल सही का आपने खानु सहाब, नवाब सुल्तान ने तो सब को तु सिर्फ भीच में बोली? खानुम सहाब, अगर आप शाल के लिए हमारी तरफ देख रहे हैं, तो हम माजूर हैं और यह कहते हो, हमें बिल्कुल शर्म ने आती कि हमारे पास कुछ भी नहीं है शर्म की बाद तो तो तमाम अवत के नवाबीन के लिए है हाई तक्दीर, अब हम इसलाइख हो गए कि एक जड़ा से चिथड़े के लिए एसे राइसों के सामने गिर्गड़ाना पढ़ आपड़ा है यह लीजे हार, नवाब सुल्कान नहीं इनायत किया था, इसे दीजे और शाल ले लीजे यह जूट के रही है, यहार हमने इने नहीं दिया नवाब सुल्तान, आप हमारे मौजज महमान हैं, जब तक चाहे ही यहां रहे हाँ, अगर कल को किसी ने कह दिया, कि इतने बड़े नवाब एक तवाइफ के टुकड़ों पे पल रहे हैं, तो हम तो उसका मून उच लेंगे मावफी चाहते हैं हम, मागर बात कुछ हज से आगे बढ़ गई है यहां, और शाल्क खानों साब क्या हवाले करता हैं, और आम एक और लेंगे मारावचान के लिए, और अगर आप और आप पिछा हैं तो आप दोनों के लिए भी एक एक लिए देंगे अब हम एजासत चाहेंगे मगर जाने से पहले इतना ज़रूर कहेंगे कि मोहबत को दौलत के तरह उसमें तोल कर आपने सिर्फ हमें ही नहीं इंसानियत को गाली दी है हाई हाई, लगता है आपको सच सुनने की आदित नहीं है नवाब साहब सच तो यह है खानम साहब कि हम नवाब सुल्तान हैं और आप सिर्फ एक कोठे वाली हैं सुनिये कहां जा रहे हैं आप रुकिये हम भी आपके साथ चलीगे नहीं उम्राओं आप हमारे साथ नहीं चल सकती आपको यहां रहकर हमारा इंतिसार करना होगा जिन लोगों ने आपकी दोहीन की है हम उनके साथ एक पल भी नहीं रह सकते तो क्या हमारी मुश्किले बढ़ाएंगे आप हमारी सिंदी की यूही अंदेरों में भटक रही है समझने की कोशिश करो उम्राओं हम सारी दुनिया से लड़ सकते हैं लेकिन तक्तीर का लिखावा नहीं मिटा सकते और अब हमारी तक्तीर है चदो जहद और आपकी तक्तीर है इंतिसार हमारी चानले लिगा ये इतिसार खुद आफस् अबलाओं तक्तीर है अबलाओं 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 ये क्या हुलिया बना रखा है चलो उठो और तयार हो जाओ पैज अली नीचे इंतिजार कर रहे है मगर खानम साहब हम नवाब सुल्तान के हैं बूल जाओ उसे नवाब सुल्ताने खाब है और तवाइफ की आंखें खाब देखने के लिए नहीं होती खाब दिखाने के लिए होती है लोगों को निजाने के लिए होगी मगर नवाब सुल्टान खाब नहीं हकीकत है और हम उनसे महपत करते है महपत? उम्राव जान ये एश औ इश्रा की जिंदगी महपत के साहरे नहीं तौलत के साहरे चलती है ठीक है नवाब सुल्टान लोटेंगे और दौलत ले कि आगे कल क्या होगा हमें नहीं मालू हाँ आज की बात करो आज नवाब सुल्तान कंगाल है और पैज अली दौलत मन जटक तो कंगाल कहा पकड़ लो पैज अली का दामन इसी में भला है तुम्हारा भी और हमारा भी रोनी से कुछ हासिल लिए होगा पिटिया हम सब हालात के शिकार हैं तुम्हारा भी और हम भी दौा तुम्हारा भी हर्स्किया गालिप का इक्षिर आंको चाहिए एक उम्हार होने थर कौन जीता है तेरी जुख के सर्फोने थर आपकी खरीदी हुई लॉंडी हासिर है लॉंडी? आप तो हमारे दिल की मलिका है जो बिक गई हो वो मलिका नहीं हो सकती इस बात का फैसला हमारा दिल ही कर सकता है और कोई नही मगर हमारे दिल का फैसला कोई नहीं सुनेगा क्यों नहीं? हम सुनेंगे और हमेशा सुनते रहेंगे और हमारी खुशी की तलाश कभी नहीं छोड़ेंगे आपको जिस खुशी की तलाश है वो एक जिन्दा लाश से ज्यादा कुछ भी नहीं और लाश दफनाने के काबल होती है, महबबत के काबल ने खुदा के वास्ते ऐसी बाते मत कीचे, अब हमें मार दीचे और हमारी जुस्त जूखा खोन मत कीचे हमारी खुशी हमें जरूर मिलेगी वाद करके निवानिवाले कम होते इश्क न करना इश्क में गां होते हैं में न मिल सकूँ जो तुम से मेरी जुस्त जो न करना में न मिल सकूँ जो तुम से मेरी जुस्त जो न करना तुम है मेरी जुस्त जो न करना मेरी जुस्त जो न करना में न मिल सकूँ जो तुम से मेरी जुस्त जो न करना में न मिल सकूँ जो तुम से मेरी जुस्त जो न करना मुझे जिससे है मुहबत उसे है अजब ये आदत मुझे जिससे है मुहबत उसे है अजब ये आदत कभी मुझ को फेर लेना कभी गुफ्त गुना करना तुम्हे मेरी ही खसम है मेरी आरजो न करना में न मिल सकूँ जो तुम से मेरी जुस्त जो न करना हम सिर्फ आपको देखना चाहते हैं सिर्फ आपको मैंने चाहा था किसी को मेरा हाल क्या है देखो मैंने चाहा था किसी को मेरा हाल क्या है देखो जो किया खुसूर मैंने वोही तुम कहू न करना तुही मेरी ही खसुम है मेरी आरजू न करना मैं न मिल सकू जो तुम से मेरी जुस्त जू न करना बहुतने क्या है जो कहां है ख्यों करते हो दो अचल आर प्युस्त बहुतने के अचल जो रखवतने क्या लुवतने जो तुम कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल, यह शीजा। आपने सच कहता हूँ तेल के बगार आप शिन्दा लाश हो। अगर फेजल भड़ गoppर आइक शिन्दा करई रहेगा। जद तुमें एक लाश बनाना के छोड़ेगा। झाय उला भो जो जाल, मैं लूह जाई खरै उला। नहीं लाल, उलाा टो एज जिरा हुआ्ट जआ पर ले लुट ज़ जडू मैं टू कर मिते जो inputs आदाब, कैसी आप? आदाब, जिन्दा है, एक हैसान करतीजिए, बोलिए, सुल्तान साब का कोई पता हो, तो हमें बता दीजिए, जी, खबर यह कि उनके मौसा जनाब नाजिम-दीन उने अपने साथ गड़ी ले गए है, गड़ी? जी हाँ, वह वहां के मौसिफए आला है, यह वही मौसा तो नहीं, जिनकी बेटी का नाम सबा है, जिनसे सुल्तान साब के वालित उनका निकाह करने की सूचे है, गालिब इन वही है, आपने सही अंदाजा लगाया है, अच्छा, हम चलते हैं, अपना खयाल रखेगा, खोदा हाफिस, खोदा हाफिस, चलना, ज़ना आद अजाद, क्या कर देचा है, आहिए, तस्षीव रखीए, अभी तस्षीव रखीया है, आप यहांद, क्यों नहीं हमारे पास, देखिए आपके कहने पर हमने जुस्तजू भी छोड़ दे और आर्जू से भी किनारा कर लिया अब खिद्मत तो करने दीचे ये क्या फर्माए आपने खिद्मत करना तो हमारा फर्स है आपको तो हमारा साथ भी कवारा नहीं ऐसा कब कहा है तो फिर चली हमारे साथ खिली हवाओं में या तो आपक अधम भी गुटता होगा हमेशा के लिए नहीं एक माइने के लिए ही साई कहां हमारे यह दौलताबाद दौलताबाद है कहां यह से काफी दूर कानपूर से भी परे गड़ी के रास्ते सो कर जाते हैं गड़ी से होकर जी कुदरत काफी महरभान है अमपर आपका दिल भी भल जाएगा ठीक फर्माया अपने हमारा तम घुटता है यहां पर हम चलेंगे आपकी साथ मगर खानम साभ जब आपको हमारा साथ हो तो खानम साभ क्या किसी का भी खाफ नहीं होना चाहिए इचासत उम्राव तुमने फैज अली के साथ जाने की जिद्की और हमें मू मांगी खीमत भी मिल दें हमारी दुआएं तुम है साथ लेकिन खुदा जानता है कि हमारा दिल बहुत खबरा रहा है देखो बेटी हमारी दुनिया जैसी भी है अपनी है बाहर की दुनिया बहुत बदसूरत है हम बदनाम जरूर हैं लेकिन जो भी करते हैं सच्चाई से करते हैं इमानदारी से करते हैं धोका धड़ी और मकारी से नहीं बाहर जाके कैसी दुनिया में लेकि तुझे इस सोच के दिल कहां पुटता है अल्ला मालिक है मैं आप ही से मिलने आ रही थी मैं जा रही हूं कहां पैसली के साथ एक महिने के लिए पैसली के साथ मैं गड़ी पहुंचाऊंगी नवाब-सुल्तान वही है मैं उन्हीं के कदमों में सिंदेगे कुजाने के इरादे से जा रही हूं दुआ कीजिए मेरी दिल की मुराद पुरी हो जाए आमीन खुदा तुमें खुश रखे और पिठे तर पलटकर इधर मत देखना मगर वो गड़ी बात आप किसी से न क्याना तुम बेफिक्र होकर जाओ मेरी हर सांस के साथ तुमारे लिए दुआ निकलती है जब तुम यहां आई थी तो मेरा अपना कोई नहीं था कोई भी नहीं तुमाई तो एक इठिया मिल गई आज उस बिटिया को खुशी-खुशी बिदा कर रहा हूं तुमारे अबबा होते तो ना जाने क्या कुछ देते तुमारी बिदाई पर पर मेरे पास तो दुआओं के सिवा कुछ भी नहीं खुदा के वास्ते ऐसे न कहीं आप तो दुनिया के सबसे अमीर वाप हैं क्या नहीं दिया आपने प्यार, शफकत, अकत जिसके साहर मैं इस खुद करसी से भरी दुर्या करसा सामना कर सकूगी मैं जहां भी रहूगी आपको याद करूगी अमना ख्याल ज़रूर रखना अब जाओ भी नहीं तो मैं रोतूंगा रोकर किसी को बिदा नहीं करते तो अरे जहां हम जरूरी काम से जाएंगे आपको कुछ देवियां रुपना पड़ेगा जी ये गुर्सवार कौन है आपके साथ ही जी अमारी रियासत के सिपाही आई ये चले असलाम आलेकुम वालेकुम असलाम जी मौतर्मा कुछ देर के लिए आम पना लेंगी बेशक्त शुक्रिया आप हमें यहां तनहा छोड़कर जा रहें खुदा का गर इससे मैं फूज जग और क्या होगी हम बस यू गए और यू आए आप तश्रीव रखें आप तुम जो नही हो सूनी है मैं फिल सुना सहे दिल वीरानिया है तुम जो नही हो खुद आका शुखर है आप आए तो, थोड़ी देर यहीं सुसना लीजिए या अल्ला, इनके हाथ में क्या हुआ? कुछ खास नहीं, छुटा सा आद्सा हुआ था, उसमें श्याद लग क्या हो, चलिए आप सामान ले लीजिए, हमें जाना वाका चलिए मैं और अपका तमचा कहा है, यहीं है, चाहिए उसी हाथ हमें गिर किया हो, चलिए, चलिए, खुदा आफ़े खुदा आफ़े मौलबी शाहभा, चलिए आपको पीछ आखिए जाओ। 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 तकैद फैज अली, हम कई सालों से तोहे पकड़ने की फिराग में थे, और आखिर तुम हमारे हते चड़ गए। हम कल रात से तुम्हारा पीछा करते आ रहे हैं। तुम्हारे बाकी सब साथी पकड़े गए। और आप तोहार बारी है। ले चलो इन सब को गड़ी। इन ओरतों को भी। सुल्तान बेटे, आपकी सब परिशानिया लखनोव में थी। इसलिए हम आपको यहां ले आए। मगर लगता है लखनोव आपका पीछा करते करते यहां भी पहुँच गया है। अब आए हैं क्या। नहीं मिया। उम्राव यहां पहुँच गई है। उम्राव? मगर वो अकेली नहीं। फैज अली डाकू और उसके पूरे गिरों के साथ गिरफतार हुई है। और हमारी हिरासत में। फैज अली डाकू वो तो नवाब हैं। नहीं मिया। वो डाकू है जिसकी बरसों से हमें तलाश थी। नहीं मानने वाली बात नहीं है। सुल्तान बेटे। यहां जाएगा। चेहरों की सफाई परना जाहिएगा। चेहरे दगाबास भी होते हैं। क्यों मैं उसे मिल सकता हूं। क्यों नहीं। जब चाहो। और वो हमें मिलने के लिए निकल पड़े। लगा हमारी मनजिल खुद चलकर हमें कले लगाने आ रही है। कि सितमजरीव जिंदगी ने एक बार फिर हमारा मसाक उड़ाया। हम तक पहुचने से पहले ही। वो कमभक्त फैज अली उन्हें मिल गया। सुल्टान काम। कड़ी। संझा। महरवानी के लिए शुक्रिया। शुक्रिया किस बात का। लोगों का तन ढखने के लिए दोशाले खरीते फिरते ह। तुम्हारा अन्ना का बतन देखा दो। तरसा गया। आखिर असलियत सामने आ गई। नवाब फैज अली डाकू फैज अली थाबत हुआ। सल्तान खान कहा जा रहें आप। आपसे मतलब। मतलब अगर आपको हमारी जान मतलब उम्राव जान से मिलने का इराता है। तो आपको हमारी इजासत लेनी पड़ेगी। तो कि अब वो हमारी खरीदी हुई लॉंडी है। क्या बख रहो। आपकी पीट बलटते ही। वो मोम की तरह हमारी बाहों में पिगल गई। हमें उस मासूम के मुटालिक पकवा सुनने में कोई दिल्चस्पी नहीं है। आपको सुनका खुशी होगी कि वो मासूम अपनी मर्जी से मेरे साथ आई है। और जिसे आप मासूम कहते हैं वो एक तवायफ है। और तवायफ का दीन और इमान दालत होता है। सिर्फ दालत है। और जाहर है कि एक डाकू के पास दालत की कोई कम ही नहीं। जूट। जूट। जूट और सच का फैसला आपकोद उम्रावचान के साथ पैटकर कर लीजेगा। उदा कसंद। उसके मुझ से हमारी सांसों की महकाएगी। फैसली। जी। यकिन नहीं होता। यह यह है। यकिनी होता है तो उसकी ताय चांग पर एक नजर टाल लीजेगा। इतना बड़ा तिल है। जायर है कि वतिल आपने भी तेखा है खांसाब। क्यों। तुम जिन्दा रहोगी। तुम जिन्दा रहोगी। तुम जिन्दा रहोगी। तुम जिन्दा रहोगी। आदा रहोगी। पॉम्राव जानुए। आदा भूदूर अम्राव झानुए। आप लोग जाएए, अब भी हमारी हिफास्थ में है, जी हुआ हुआ आपने, आपने शराब क्यों भी? आप तो हम आ चुके हैं हमने शराब पहली बार इसलिए पी थी, क्योंकि हम दुनिया को छोड़कर आपके पास आये थे आज हमने इसलिए पी, क्योंकि हम आपको छोड़ रहे हैं छोड़ रहे हैं, यकीनना आप मजाक मजाक अपनों से किया जाता है, खेरों से नहीं तो अब हम खेर हो चुके, आप किसी और को दुलहन बनाएंगे हम सभा से शादी करने जा रहे हैं सभा, जब हमी खबर मिली, कि आप गड़ी में मौझूद हैं हमी डरता कुछ ऐसा ही होने वाला है अब आप से पूछते हैं क्या हुई वो कसमे, वो वादे, साथ जी ने बरने के इरादे वो अंगूठी, वो प्यार की निशानिया क्यों, आखिर क्यों आप अपनी जिदगी से निकाल रहे हैं क्या कसूर है हमारा क्या गुनागी है हमने जवाब बागने का हक तो है हमें हक था उस उम्राओ को जो वफा की मूरत थी लेकिन आफसोस वो मर गई उस पल जिस पल उसने दौलत के लालच में आके अपने आपको किसी और के अवाले कर दिया क्या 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 कह रहे हैं यादे हमने का था जिस दिन तुम वफा की डोर को तोड़ दोगी यह पठान का बच्चा तुमें काटके अपनी सिंदिगी से बाहर फिकते गए मैं तुम्हारे खरीदार फेज अली टाकू से मिलकर आ रहा हूँ हमारा खुदागवार हमने उसे आप तक पहुशने का जरिया बनाया था अपना इम्मान भेजकर अपने जिस्म का सौधा करके यह जूटे वह आपको बहका रहा है और आम बहक रहे हैं हाँ फेज जली आपकी जिस्म के लक्कीरे और कोलाया किनवा सकता है यहां तक कि वो उस दिल को भी पहचानता है हम चांदती है न हम किस दिल की बात कर रहे हैं और कुछ सुनना चाहेंगी आप बोलिए अब आप चवाब दिवचे बारे किस बात यह जूटे सब जूटे सब जूटे यह जूटे यह जूटे बताओ सब खाबश के यह जूटे यह जूटे यह जूटे बताओ मेरे सब खाबश Till आला ने हुकम दिया है कि इन्हें बाइजद लखनों भीज दिया जाए हम आपका ए एहसान जिन्दगी की आखरी सांस तक नहीं भूलेंगी जिस पिंजरे से आजादी का खाब दिखाया था आज उसी सोनी के पिंजरे में वापस बिजवा रहे हूँ हम आपके जिन्दगी से तो जा रहे हैं बस एक एहसान और कर दीजी कभी मुखपत की दो पल याद करके जिस तरह हमें गिरा दिया उसी तरह एक आसू भी गिरा दिना हाय अल्ला यह आग कैसे यह गाडिवान असल कटगी बाई साव तुम कैसे रहे गोहर अब ठीक हूं कि तुम आ गया हूं कैसी हूं अल्ला का शुक्र है हम लोग सब सुन चुके हैं पैजली की असलियत और सुल्तान की बेवफाह की दास्तान काश तुमने मेरी हालत देकर सबक लिया होता हूं जिंदगी बहुत कुछ सिखा थी है खुरशीद दर्द तो दर्थी सही एक बात पूछो म्राम आपको हमारी याद आई कभी मैं भूली ही कब थी खुदा कसम हमें आपकी बहुत याद आई जैसे उपर तले की दो बहने होती है ना मा के घर तो हमेशा लड़ती रहती है हैकिन जब एक बिदा हो जाती है ना तो दूसरी रोरों के मर जाती है कि खानम साब कहा है अंदर है जी अच्छा नहीं कि घुटने पे घुटने पे उम्राव फान साब लॉट आई बीजिया या हाल बना लिया है अपना कि खुटना बुलवारे हम पहले दिन से जाते थे कि जिंदगी कित्था पेड़ी खाके तुम वापस लौठी आओगी देख लिया ना बाहर की दुनिया का मखरूचे हरा कानम साब वो ना मैं पूछूँ ना तुम बताओ कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है बेटी यह घर तुम्हारा अपना है इसकी चार दिवारी में तुम्हारे लिए हमेशा जगा है अब तबेट कैसी आपकी बिटिया लौट आई तुम्हात ठीक हो ही जाएगी बुआ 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 यह खाट उल्टी केसे रख दी जबकी बता यह बुराशागुर होता है नहीं बिट्या इसे रहने तो तेरी मॉल्वी साहब अब तेरे लिए कभी बताशे नहीं लाएंगे बुआ आप weet पपव पपव पालिस अप पपो अपो तो लोट आईए आप जिस कमबख्त की तलाश में आप गड़ी तक गई वो किसी और का हो गया चलो अच्छा हुआ शायद उपरवाले को यही मनजूर था कि हम दोनों साथ साथ रहें क्या बक्रे हो तुम नशे में हो खुदा जानता है कि मैंने तुम्हे कभी उस नसर से नहीं दीखा तो अब देख लो इतना बुरा भी नहीं हूं मैं यह क्या कर रहे हो गोहर होश में आओ उम्राव जान तुम्हारे इश्क में मैंने क्या क्या नहीं किया नवाब से दलाल बन गया तुम्हारे आशे के बेगाम लाता रहा ले जाता रहा सिर्फ इसी पल के इंतजार में गोहर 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 कि एक और तूफान आगया बहुत बढ़ा तूफान जिसने पूरे मुल्क को अपने चबेट में ले लिया आजादी के परवानों की सरकॉपी के लिए अंग्रीजी फोजों ने लखनों पर भी हमला कर दिया लखनों की गलियों ने कर्बला की आतिला दी तो अंग्रीजी यसीटी बगावत की चिंगारी जो मेरट से भढ़की थी सारी हंदुसान को आग की तरह जला रही है पागयों का सर कुचल कर अंग्रेजों ने दिल्ली पर तो कभजा कर लिया अब आवत की तरफ रुख कर रहे हैं लखनों की गल्यों तक पहुचकाएं कमभख हाई हमारे लखनों को तरह जैसे नजर ही लग गए अल्ला खैर करें खारम साप बहुत बुरा वक्ट चल रहा है खुदा खैर करें यह काहर मिरसा कई दिनों से नजर नहीं आया किसी को इल्म है कहां गया वो खाक टालिये लो उसबर बढ़ाओगा किसी डोमनी के पास याल्लाँ कोहर मिरसा क्या हुआ खुदा यह कैसे हो गया एक सफ मैं ही नहीं हो खुदा पूरा आवद खुद में नया हुआ है वगावद से निपटने के लिए अंग्रेज उने तोपों के मुझ खुलती है लोगों को भासी पे लटकाया जा रहा है और बच्चों को बच्चों को द्रक्तों से उल्टा लटकाया जा रहा है याल्लाँ कियामित के दिन आ गए है कोई जाके मरहम लेकर आओ लगाने के लिए खारम साब आप मेरी फिकर मत कीजिए आप इन साब को लेकर आसे चले जाहिए अब लगनाओं में कोई महफूज नहीं कुछ भी महफूज नहीं ये कौरों के मुहिम सिर्फ बागियों के खिलाफ है या सारे लोगों के उनकी नजब में पूरा का पूरा आवद बागी है आवद के नम पर ही मैंने तलवार भी उठा ली आफिर बाग के खुने रंग दिखाया नवाभी लहूने हाथ में तलवार तही ती हमें फाख रह तुम पर मौला अली तुमारे साथ ही अब और बक्जाया मत करोगा खानम साप आप इन सब को लेके पिछले दर्वादे से चले जाओ मैं उन साथी को लेकर उन जालिमों का सामना करने जाता हूँ चलो चलो अपना सामान बाता हूँ जल्दी करो जलो जलो चलो चलो खानम साप हम जाएंगी कहां कहीं भी नेपल की तरफ चल पड़ेंगे जाओ जाओ गोहर हमने तुम्हें माफ किया खुदाफिस खुदाफिस अदेखा जो औरहे हैं । अपना अपना खियाल रखना है, एकाधिए भूर्डाव से कुछी है। एकाधिए। नहीं जाएंगी। जहां खानम का गोठा महिए खानम। तो खानम भी तो खानम भी साथ ही जाए कि जोएगी। यह क्या कह रही है अमी, चलिए हमारे साथ हमारे साथ इसमिल्ला हमने तुमसे हमेशा सख्ती बढ़ती है इस खौफ में के हम पर नाइनसाफी कल सामने लगे क्योंकि अम सिफ तुम्हारी नहीं इस कोठे की हर लड़की के अम्मा है हमें माफ करते हैं हमें हमें अब जाओ हुसेनी, इन सब को तुम्हारे हवाले कर रही हूं इनकी हिवासत करना जाओ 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 ए MILLION क्या जाओ जाओ कारवा फैजबादी पहुचा है बिस्मिल्ला और खुर्शीव ने कहा, सैजाबा तो तुम्हारा अपना वतन है, तुम क्यों न यहीं पना ले लेती? हम तो आगे नेपाल पहुंचे न पहुंचे? मैंने सोचा, क्यों न आखरी बार अमेरन से मिल ले? रईसा तो हमारे साथ ही ही, साजिंदे भेया मिले, एक मकान हमने किराय पे ले लिया, और रोजी रोटी कमाने के लिए तयार हो गया है, अमेरन, घर जाकर अपनों से मिलना चाहती थी, पर उम्राओ जाए, वो तो एक दवाइफ थी, कैसे चाहेगी? फिर एक नवाब साभ हमारी कयामगा पर तश्षीफ लिया है, आदाब, तश्षीफ रखिए, अल्लाः, शुक्रिया, फर्माईए, हमें खुशी है, कि आप जैसी फंकारा, हमारे फ्राइजाबाद तश्रीफ लाई हैं, हमारे हाँ शादी है, और इस मुबारक मौके पर हम ये चाहते हैं, कि आप एक मुझ्रा पेश फर्माएएं, जी, हमें मनसूर है, बिसमिल्लाः, जैनसीब, फैसाबाद काफी बदल सा क्या है, आप पहले फैसाबाद आ चुके हैं, जी, कदर से पहले, उस वक्त बहु बेगम के मख़बरे पर एक जमादार हुआ करते थे, जिनके एक बड़ी सफेद रंगी कोठी थी, हाँ, थे, मगर आप उन्हें कैसे जानती हैं, जी, एक मर्तबा गदर से पहले महरम के वक्त मैं तैजाबाद आई थी, मख़बरे पर रोष्णी देखने गई थी, बैस वो मुझे घर ले गए और मेरी बड़ी खादिर भी की थी, वही जमादार ना, जिनकी एक लड़की निकल गई थी, मुझे क्या मालूम, यू तो कई जमादार थे और अब ही हैं, मगर रोष्णी वगएरा का इंतिजाम गदर से पहले वही किया करते थे। उनका एक लड़का भी था। आपने लड़का कहां देखा। मैंने जिक्र किया था ना, मैं उनके साथ उनकी घर गई थी, वही मिली थी। जमादार साहब गदर से पहले ही इंतिकाल फर्मा गए थे। उनका लड़का आज भी उनकी जगा पर नौकरी बजा रहा है। महतरमा, इजाज़त है। जी आप चलिए। आप… रहिसा… अमारी सवारी तैयार करो। जी, वीवीजाँ… आपाटेश अबाटेश आपाटेश अबाटेश अबाटेश। हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हमार बिटिया हुआ हुआ है हुआ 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 हु जरूर तुग बाठती अपना, अगर तुम अमीरन होती है, अगर तुम तो एक तवाइफ हो तुई एक रोज के लिए फैजाबाद में आकर, जमादार साहब की याद का भी मिट्टी में मिलाए रही तुम्हारी बच्ची हूँ, तुम्हारी अमीरन, अमीरन तो कब की मर चु इस तरह जलील ना होने देती, ना सम्भी, दिल से निकाल दिया, निकालने से पहले एक बार तमाचा तो मारती, एक बार अंगुठी गवाई थी, तो तमाचा मारा था, आज तो मैं सब कुछ गवा के आई हूँ, इसमत, इज़त, मान, मर्यादा, घर, बार, माँ, बाप, कुछ, मारो मुझे, जी भर के मारो, मारती क्यों नहीं, मैं तो भूली गई थी, मारती तो अपनों को है ना, हाँ गएर हो तो, यह ममता की मारी नहीं मारेगी तुम्हें, मगर मैं तुम्हारी खुआइज ज़रूर पूरी कसरता हूँ, जपड़ तो क्या गला भी दबा सकता हूं तुम्हारी जिस तरह तुम्हें इस घर की आबरू को दलदल में दखेला है, तुम्हें तो जीने का भी हख नहीं है जमाल अरो तवाइफ बनने से पहले चुलू बर पानी में डूब जाना चाहिए था तुम्हें जब वो कमभग दिलावर मुझे उठा कर ले गया, मेरे उम्र ही क्या थी बुरा भला नहीं जाती थी, जिन्दगी और मौत कहां समझ बाती अब तो समझती हो, फिर क्यों आई हो में बद्नामी और उस्वाई की हार में दखेलने शायद अमीरन की तलाश में, जो जिन्दगी की गंदगी में गुम हो गए थी या फिर मरने से पहले अपनों को गले लगा कर रोनी के लिए जिन्यादों को हम दफना चुके हैं, उन्हें आवाज देने की कोशिश मत करो चली जाओ फैजाबाद से, हमेशा के लिए जब से होश संभाला है, किसी ने मुझे बहन नहीं समझा एक मा जाया भाय था, आज वो भी अपनी बहन को फिर उसी बाजार में वापस भेज रहा है हाँ, मैं तो अमीरन की तलाश में आई थी, दोपल के अमीरन मिल भी गई थी, फिर खो गई बड़ी भूली थी, और थोड़ी पागर भी थी, कहती थी, मैं कभी शादी करके पेता ना होगी घर और परिवार को जोड़कर कभी न चाओंगी चलती हूँ, हो सके, तूस पगली को पाफ करती ना खवाद मिल जाए जित जी पाया न कुछ हमने जमाने वलो अब जनाजे को तो रुखसत की इजाजात मिल जाए पूछ रहे हैं पूछनी वाले लेकिन हम बतलाएं क्या लेकिन हम बतलाएं क्या दागी दिल में पाये है कैसे उनको हम संजाएं क्या उनको हम संजाएं क्या उनको हम संजाएं क्या पूछ रहे हैं पूछनी वाले कितने दाव है इस दोबन में कितने दाव है माथे पर कितने दाव है इस दोबन में कितने दाव है माथे पर जो हम को अपना सकते थे सच है हमें अपना आए क्या दाव ये दिल ने पाए है कैसे उनको हम समझाए क्या आव पूछ रहे हैं पूछने वाले जो अपनों की बस पी थी अब लगरी है विवानों की चोपनों की बस थी अब नगरी है वे गानों की कौन यहां है सुननी वाला दिल की बात सुनाए क्या दाव ये दिल में पाए कैसे उनको हम समझाए क्या आव पूछ रहे हैं पूछने वाले हम पहने से जखमी है पथर आपका फीपी रहे हो हम पहने से जखमी है पथर आपका फीपी रहे हो हम पहने से जखमी है दिल पर कितनी जखम लगे छोड़ो तुम्हें गिनवाए क्या दाव ये दिल में पाए कैसे उनको हम समझाए क्या पूछ रहे हैं पूछने वाले इसे जफ में पूछने पाए क्या थे पूछने वाले काडिबान रुक्यों गया रश्ते में कौन पडलवा कौन है हम देखाता है बाईसाब कौन कोड़ी बाई उट अरी रुकों मत मारो इसे अला के नाम प्रदेद है बाबा बहुत भूग लगी है रहां कर दो कर मैं निकभू आया लो पल भर मैं भूग के ठीक कर देगी है तिलावर का नाम पर कुछ देदे बाबा कुछ देदे बाबा कुछ देदे बेट इस घरीब का कुछ देदे बेट तुम जो भी हो अल्लावाली हो वेटाग बहुत रहम है तुमारे दिल में तुम्हारे जैसे नेक लो कि अल्लाव शुन साते बिता हो सके तो मेरे ह्क में दुआ करना बहुत बढ़ा गुनेगार हुँए बहुत बढ़ा गुनेगार हुए पाग परवर्तिका, तिलावर की कुना, माफ करते। वे हát, पाग णाज करते हैं, तवका सीोलावर की का परवर्तिका, तिलावर की के ओ Sónya डोका सही हैं, त्हु outta आसकेयाश जया। कि अरुम राजार ने फैजाबाद को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया और साथ ही खत्म हो गई मेरी दास्तान कहना तो बहुत कुछ चाहता हूँ शायद कहना पाऊं समझ भी नहीं आता कि इस दास्तान को क्या नाम दूँ अमीरन की कहानी कहूं या उम्राओ की बहरहाल जिन्दगी का सफर भी क्या आजीब सफर है अगर इस सफर का निचोड आप अपने अंदाज में पेश कर दें तो इनायत होगी करम होगा नवाजिश होगी कोई पूछे बदनसीबी की है इंतहा भी कोई कोई पूछे बदनसीबी की है इंतहा भी कोई तो मेरी मिसाल देना तो मुझे नमोना करना तो मेरी मिसाल देना तो मुझे नमोना करना तुम्हे मेरी ही खसन है मेरी आरजों नकरना मेरी मिसाल देना तो मुझे नमोना करना तो मेरी मिसाल देना तो मुझे नमोना तो मेरी मिसाल तो मुझे पूछे नमोना कर दो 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 कर झाल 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 झाल